नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि सैटिल टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, सैटिल टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और सैटिल टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते है और यह भी डिसकस करेंगे कि सैटिल टेबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किम कंडीशन्स में सैटिल टेबलेट को लेना रेकमेंडेर नहीं होता है। सैटिल टेबलेट सेफलोस्कोरिन ड्रग प्लास की एक इन्टि बायोतिक दवा है। सेटिल टेबलेट का उपयोग शरीर में बैक्टीरियल इंफेक्शन होने पर किया जाता है। जैसे त्वचा पर कोई घाव या त्वचा पर कोई इंफेक्शन होने पर, फेफणों में इंफेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, पेट में इंफेक्शन होने पर, दातो या मसूरों में infection होने पर, जोडो या हड्डियों में infection होने पर और कान नाक या गले में infection होने पर आपका डॉक्टर सेटिल टेबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। पेशाप में infection होने पर भी आपका doctor settle tablet को लेनी की सलाह दे सकता है। शरीर में infection होने पर आपको बुखार हो सकता है। इसलिए बुखार होने पर भी आपका doctor settle tablet को लेनी की सलाह दे सकता है। फेफरो में infection होने पर खांसी हो सकती है। इसलिए खांसी को ठीट करने के लिए भी आपका डॉक्टर सेटिल टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशन्स हैं जिनमें आपका डॉक्टर सेटिल टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। सेटिल एक ड्रेंड नेम है, सेटिल टेबलेट के अंदर सौल्ट कमपोजीशन से फिरोकसिम होता है, सेटिल टेबलेट 250 Mg वा 500 Mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, दोस्तों खृपया वीडियो को लाइक करना नग भूले, अब हम डिसकस करेंगे कि सेटिल टेबलेट को कैस 14 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर सेटिल 500 Mg कैपसूल को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं, लेकिन सेटिल टेबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती हैं, इसलिए आपको सेटिल टेबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, और डॉक्टर की सलाह के बिना सेटिल टेबलेट को नहीं लेना चाहिए, आपको सेटिल टेबलेट को उतने समय तक पूरा लेना चाहिए, जितने समय के लिए आपके करेंगे कि सेटिल टेबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में सेटिल टेबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ परसंट व्यक्तियों में सेटिल टेबलेट की वजह से कुछ सामाने साइ एफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बधजमी, तवचा पर रैशेस, पेट में दर्ग और दस्थ हो सकते हैं, अब हम डिसकस करेंगे कि सैटिल टेबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, और किन कंडिशन्स में सैटिल टेबलेट को लेना रेकमेंदेड नहीं होता है, सैटिल टेबलेट वाइरल इंफेक्शन होने पर, जैसे जुखाम या फ्लू होने पर काम नहीं करती हैं, इसलिए एंटी बायोटिक दवाओं को कभी लेना चाहिए, जब जरूरत हो, बार-बार या बिना जरूरत के एंटी बायोटिक रेजिस्टिंस हो सकता है, और एंटी बायोटिक रेजिस्टिंस होने पर, वो एंटी बायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी, और ऐसी स्थिती में इंफेक्शन को ठीक करने के लिए, आपके डॉक्टर को दूसरी एंटी बायोटिक दवा देनी पर स अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि लिवर और किड्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में सैटिल टैबलेट की डोज घटानी पर सकती है, अगर किसी व्यक्ति को सै प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं सेटिल टैबलेट को ले सकती है या नहीं वैसे सेटिल टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है लेकिन प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही मह महिलाओं को सैटिल टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनिंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को सैटिल टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका सैटिल टैबलेट से समबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.